क्या हुआ बेटा?
कुछ नहीं पापा, अब आप जाओ, मैं खुद से चली जाऊँगी कॉलेज।
पर कॉलेज तो अभी दो किलोमीटर दूर है, कैसे जाओगी वहाँ तक?
अब वो देखिए, मेरी सहेली कामना आ रही है।
वो वो जो साइकिल पर आ रही है।
हाँ पापा, वो मेरी सबसे अच्छी सहेली है, मैं उसी के साथ जाऊँगी।
पर तुम साइकिल से कैसे मतलब?
मतलब मतलब कुछ नहीं, आप जाओ। जब तक कमलनाथ अपनी बात पूरी करते, लक्षिता गाड़ी से उतरकर कामना के पास चली गई। कमलनाथ को ये देखकर अच्छा नहीं लगा। फिर थोड़ी देर बाद कॉलेज में, कितना मज़ा आया ना? क्या खाक मज़ा आया? तू तो आराम से बैठ गई पीछे। मैं थक गई तुझे यहाँ तक ढोकर लाने में। तो मैं क्या करूँ? अब मुझे तो साइकिल चलानी आती नहीं है तो तुझे ही ढोना पड़ेगा ना मुझे। लक्षिता और कामना कॉलेज में एक ही क्लास में पढ़ते थे। दोनों सारा दिन एक साथ ही रहती थी। कामना बहुत सुंदर और पढ़ाई में बहुत होशियार थी। लक्षिता के पापा कमलनाथ बहुत पैसे वाले आदमी थे, जबकि कामना एक गरीब किसान की बेटी थी। फिर उसी शाम,
आजा आजा, मैंने तेरे लिए रोटी बनाकर रखी है।
बाबा, मैं आ गई। आपने खाना क्यों बनाया? मैंने बोला था ना कि मैं आकर बना दूँगी।
अरे, तू थकी हारी कॉलेज से आई और फिर रोटी बनाएगी। सो मैंने ही बना ली बेटा, और वैसे भी कुछ दिन बाद तो तेरी शादी हो जाएगी, फिर तेरी विदाई के बाद तो अपनी रोटी तो मुझे ही बनानी पड़ेगी ना।
कामना की माँ नहीं थी, बस उसके साथ उसके बाबा गोविंद सिंह थे। दोनों एक दूसरे का बहुत ख्याल रखते थे। गोविंद सिंह ये तो जानते थे कि उनकी बेटी पढ़ाई में बहुत होशियार है, लेकिन फिर उन्हें दिन रात कामना की चिंता सताती रहती थी। उधर कमलनाथ भी अपनी बेटी से बहुत प्यार करते थे, लेकिन वो थोड़े घमंडी भी थे। वो नहीं चाहते थे कि उनकी बेटी किसी गरीब के साथ रहे या उससे बातें करे। फिर अगली सुबह कार में, पापा, बस यहीं रोक दीजिए, कामना आ रही है। कमलनाथ ने गुस्से में गाड़ी रोक दी और लक्षिता को जाने के लिए कहा। लक्षिता भागकर साइकिल के पीछे बैठ गई। कमलनाथ को फिर से ये सब अच्छा नहीं लगा और उन्होंने इस बारे में लक्षिता से बात करने का फैसला किया। फिर उसी शाम घर पर।
बेटा लक्षिता यहाँ आओ जरा, वो जो तुम्हारी दोस्त है, क्या नाम है उसका?
कौन? कामना?
हाँ वही, उसके पापा क्या करते हैं?
वो एक किसान है। पापा, आपको पता है कामना की मम्मी नहीं है। ऊपर से वो लोग बहुत गरीब भी हैं।
हम्म पता था मुझे। सुनो आ, तुम ना उस लड़की से थोड़ा दूर ही रहा करो।
हैं? क्या मतलब पापा?
बेटी, मैं तुम्हें यह समझाना चाहता हूँ कि उस लड़की की और तुम्हारी कोई बराबरी नहीं है।
पर पापा वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है।
वो तुम्हारी फ्रेंड इसलिए है क्योंकि तुम अमीर हो, समझी?
पापा प्लीज़, वो ऐसी नहीं है। लक्षिता को अपने पापा की बातें बुरी लगी और वो गुस्से में वहाँ से चली गई।
पापा, लक्षिता कोई बच्ची नहीं है, और वैसे भी पापा, दोस्ती में अमीर और गरीब कौन देखता है? गरीब देखता है कि उसका दोस्त मालदार है कि नहीं। और तुम भी सुन लो, अगर किसी गरीब लड़की से प्यार व्यार किया तो कहीं किसी भूखी गरीब की चिकनी चुपड़ी बातों में मत आ जाना, समझे?
अरुण था तो कमलनाथ का बेटा, लेकिन वो भी अपने पापा से बहुत अलग था और कमलनाथ को इसी बात की चिंता रहती थी कि कहीं अरुण किसी गरीब लड़की से शादी न कर ले। वो चाहते थे कि उनके दोनों बच्चों की शादी उनसे भी बड़े घर में हो। हालाँकि इस सब के बावजूद कमलनाथ अपने दोनों बच्चों से बहुत प्यार करता था।
लक्षिता, मेरी बिटिया नाराज़ है क्या?
और नहीं तो क्या पापा, सब लोग एक जैसे नहीं होते।
पापा ये सही कह रही है। ओहो, तुम लोग ऐसे नहीं मानोगे मेरी बात। लगता है तुम्हें उस लड़की की असलियत दिखानी ही पड़ेगी। चलो, फिर उस लड़की को टेस्ट कर ही लेते हैं।
कमलनाथ ने जैसे तैसे अपने दोनों बच्चों को मना लिया। वो कामना की दोस्ती की परीक्षा लेना चाहते थे और फिर अगले दिन, सुनना, आज तू मेरे साथ मेरे घर पर चलना। क्यों? क्या हुआ? अब कुछ काम है तुझसे, घर चलकर बताऊँगी। शाम को अरुण कार से लक्षिता और कामना दोनों को घर ले गया। लक्षिता सीधे कामना को अपने कमरे की तरफ़ ले गई और उससे कहा, तू अंदर बैठ, मैं बस फ्रेश होकर आई। हम्म? ओके, जल्दी आना। कामना जैसे ही कमरे में गई तो ये देखकर हैरान रह गई कि लक्षिता के बिस्तर पर नोटों की दो गड्डियाँ पड़ी हुई थी। देखने से ही पता चल रहा था कि वो बहुत सारे पैसे हैं। कामना ने फ़ौरन नोटों की गड्डियाँ हाथ में पकड़ी और वहीं बिस्तर पर बैठ गई। उधर कमलनाथ और अरुण ये सब कुछ कमरे में लगे कैमरे की मदद से देख रहे थे, जो कमलनाथ ने उसी दिन लगवाया था।
देखा, मैंने कहा था ना, ये सब एक जैसे होते हैं। सिर्फ़ कुछ पैसों के लिए अपना ईमान बेच दिया इस लड़की ने। एक मिनट पापा, जरा रुक तो जाइए, देखो लक्षिता कमरे में आ रही है।
ओए, कैसी बेवकूफ़ लड़की है तू? ये इतने सारे पैसे ऐसे ही बिस्तर पर छोड़ रखे हैं तूने। तेरे पापा और तेरे भाई कितनी मेहनत से दिन रात एक करके पैसे कमाते होंगे। और तू है कि तुझे बिल्कुल पैसों की कदर ही नहीं है। ले, ये पैसे पकड़ और या तो अंकल को दे आ या फिर इसे कहीं संभाल कर रख। लक्षिता को तगड़ी डांट पड़ी थी, पर वो अंदर ही अंदर बहुत खुश थी, क्योंकि भले ही कामना ना जानती हो कि वो एक बहुत बड़ी परीक्षा में पास हो चुकी थी, लेकिन लक्षिता ये बात अच्छे से जानती थी। उधर दूसरे कमरे में।
उम्मीद है पापा कि आपको आपका जवाब मिल गया होगा। आपने उसे बहुत गलत समझ लिया।
इतना कहकर अरुण वहाँ से चला गया। कमलनाथ हार चुका था और उनकी बेटी की दोस्ती जीत गई थी। फिर अगली सुबह, पापा, सुनिए, आज सेमेस्टर की फ़ीस भरनी है।
हाँ ये लो पैसे।
कमलनाथ ने लक्षिता को पैसे दिए, लेकिन इसके बाद दोनों में कोई बात नहीं हुई, क्योंकि कमलनाथ के पास कहने को कुछ था भी नहीं। उधर कामना भी अपने बाबा से पैसे लेकर कॉलेज जा रही थी, लेकिन तभी उसने देखा कि रास्ते में एक कार का एक्सीडेंट हुआ है और कार सवार खून से लथपथ है। कामना ने जब उस घायल को देखा तो हैरान रह गई। वो अरुण था। कामना ने फ़ौरन एक टैक्सी रोकी और उसे तुरंत अस्पताल लेकर पहुँची। डॉक्टर डॉक्टर प्लीज़ जल्दी कीजिए, इन्हें बहुत चोट आई है।
इनके सर पर चोट है, हमें इन्हें इमरजेंसी में ले जाना होगा। आप एक काम कीजिए, काउंटर पर पाँच हज़ार रुपए जमा करा दीजिए।
अरुण ये सब देख और सुन रहा था। उधर डॉक्टर की बात सुनकर कामना सोच में पड़ गई, क्योंकि उसके पास पैसे तो थे मगर वो उसकी फ़ीस के थे, लेकिन उसे पता था कि उसे क्या करना है। कुछ देर बाद कमलनाथ और लक्षिता भी वहाँ गए। लक्षिता ने आते ही कामना को ज़ोर से गले लगा लिया। अरुण का ऑपरेशन हो चुका था और अब वो खतरे से बाहर था। फिर कुछ दिन बाद, अंकल नमस्ते।
अ, नमस्ते बेटी, कैसी हो?
अंकल, मेरी शादी तय हो गई है तो सबसे पहला कार्ड मैं आपको ही देने आई हूँ।
अच्छा अच्छा लड़का क्या करता है?
जी, वो सरकारी क्लर्क है।
हम्म सही है, सरकारी नौकर है तो राज करोगी।
कामना वहाँ से चली गई, लेकिन कमलनाथ को कुछ अच्छा सा नहीं लगा। फिर जल्दी ही कामना की शादी का दिन आ गया।
वर वधु को बुलाइए, फेरों का समय हो रहा है।
पंडित के इतना कहते ही दूल्हे ने सहरा खोलते हुए कहा,
रुको, फेरे तो तब होंगे जब मुझे कार मिलेगी। हाँ।
अचानक राकेश के मुँह से इतनी बड़ी डिमांड सुनकर वहाँ मौजूद हर आदमी सन्न रह गया।
अब पर कार की तो कोई बात नहीं हुई थी बेटा, तुम्हारे पापा ने तो शादी मुझे करनी है कि मेरे पापा को? कार आएगी तो ही फेरे होंगे और तभी लड़की विदा होकर मेरे साथ जाएगी, समझ गए?
गोविंद सिंह राकेश से मिन्नत करते रहे, लेकिन राकेश कुछ सुनने को तैयार नहीं था। तभी गुस्से में उसने गोविंद सिंह को धक्का दे दिया।
अबे ओए, सरकारी नौकरी का इतना घमंड, तुझे नहीं पता तो एक कार के लिए क्या ठुकरा रहा है। ओ अंकल हो, औकात में रहो, समझे हैं? लड़की की विदाई तो तभी होगी जब कार आएगी, और तुमको ज़्यादा दिक्कत है तो तुम ही ले जाओ ना इसे।
तभी कमलनाथ ने किसी को फ़ोन लगाया।
हेलो शर्मा जी, अब हाँ मैं अच्छा हूँ। एक काम करिए, अपने शोरूम की सबसे महँगी कार लेकर आइए। एड्रेस भेज रहा हूँ आपको, जल्दी कीजिएगा, किसी को अपनी औकात दिखानी है।
कुछ ही देर बाद ही नई नवेली चमकती हुई कार मैरिज गार्डन में आ चुकी थी। वहाँ मौजूद सभी लोगों को कमलनाथ की ताकत का एहसास हो गया था।
अरे वाह अंकल हैं, आपने तो कमाल कर दिया अंकल हैं, इतनी बढ़िया कार मंगवा ली आपने तो, हैं? अब तो खुशी खुशी विदा करो अपनी बेटी को मेरे साथ, है। विदाई तो होगी, पर तेरे जैसे घमंडी और लालची के साथ नहीं। अरुण, कहाँ हो? जी पापा। तुझे कामना पसंद है कि नहीं? अ, अ, है, मतलब नहीं। अब हकला क्या रहा है, हाँ कि नहीं? हाँ हाँ है ना। चल फिर बैठ मंडप में, बहू भी हम ले जाएँगे और दहेज भी हम ही देंगे।
कमलनाथ की बात सुनकर गोविंद सिंह ने उसके सामने हाथ जोड़ लिए और उधर अरुण और कामना एक दूसरे को देखकर मुस्कुरा दिए। इसके बाद अपनी विदाई पर।